हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
उदयपुर में एसीबी की इंटेलिजेंस यूनिट ने शुक्रवार को एक बड़ी और अहम कार्रवाई को अंजाम देते हुए भदेसर पंचायत समिति की बागुंदा ग्राम पंचायत सरपंच सवरी देवी और, और पूर्व सरपंच भैरू सिंह को एक लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। दरअसल बागुंदा के रहने वाले परिवादी भैरव सिंह ने एसीबी कार्यालय में एक लिखित शिकायत दर्ज करवाई थी, जिसमें बागुंदा पंचायत के सरपंच और पूर्व सरपंच ने भूमि के नामांतरण के एवज में दो लाख रुपए की रिश्वत की मांग की थी। इसके बाद यह मामला एक लाख रुपए में जाकर तय हुआ। एसीबी के अधिकारियों ने इस शिकायत का सत्यापन किया तो यह शिकायत सही पाई गई।
कल कल दिनांक को प्रार्थी श्री भैरू सिंह जो जिन्होंने बागुंड पंचायत समिति के समीप एक भूखंड क्रय किया है, उन्हें अपने भूखंड का नामांतरण और कन्वर्जन कराना था, जिस पर वो बागुंड सरपंच श्रीमती संवरी देवी और पूर्व सरपंच श्री भैरू सिंह जी से मिले। उनके मिलने पर इन लोगों द्वारा इनके विधिक कार्य के लिए रिश्वत की मांग की गई, जिस पर प्रार्थी श्री भैरू सिंह एसीबी कार्यालय उदयपुर में हमारे समक्ष उपस्थित हुए। उनकी पूरी बात हमने सुनी। तत्पश्चात हमने श्रीमती संवरी देवी का सत्यापन करवाया। सत्यापन में संवरी देवी जो सरपंच है बागुंड की पंचायत समिति भदेसर जिला चित्तौड़गढ़ की, उन्होंने कहा कि कार्य तो मुझे करना है, मैं कागजों पर हस्ताक्षर कर दूंगी, किंतु जो लेन देन का कार्य है वो पूर्व सरपंच भैरू सिंह जी ही देखते हैं, वही करेंगे। जिस पर प्रार्थी द्वारा भैरू सिंह जी से संपर्क किया गया और सत्यापन किया गया। सत्यापन में भैरू सिंह जी द्वारा कहा गया, पहले तो दो लाख रुपए की रिश्वत की मांग की गई, तत्पश्चात एक लाख रुपए लेकर कार्य करने के लिए वे राजी हुए और उन्होंने कहा पूर्व में भी मैं भिन्न भिन्न कार्यों के तीन लाख और अलग अलग धनराशि बताते रहे कि मैं प्राप्त कर चुका हूँ, इतने लेता हूँ, पचास हजार से कम का मेरा कोई काम ही नहीं है, कम से कम एक लाख रुपए तो लगेंगे ही। सत्यापन हो जाने पर एसीबी इंटेलिजेंस उदयपुर और एसीबी उदयपुर द्वारा टीमें बनाई गई। टीमें बनाकर गांव बागुंड पहुंच सरपंच और बिचौलिए पूर्व सरपंच श्री भैरू सिंह और संवरी देवी को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया है। एक team Shri Harish Chandra Singh C I A C B और दूसरी team Shri Roshan Lal Samaria C I intelligence द्वारा संचालित की गई और सफलतापूर्वक दोनों अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया। मौके पर कार्रवाई जारी है।
उदयपुर से Jagruk tv की रिपोर्ट।